हेलो पैसेंजर्स, आई होप आप सभी अच्छे होंगे। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि यूनगी दायोन को बताता है कि वो साइको अभी भी ज़िंदा है। हम व्यूवर्स उस साइको को दायोन को गला दबाते हुए देखते हैं। अब इस एपिसोड में दायोन को एक्चुअली ये सब सपने में नज़र आ रहा था। वो चमक के उठ जाती है, वहीं यूनगे भी वैसे ही उठ जाता है। दायोन गुस्से में बोलती है कि आने दो उसे, अगर उसकी हिम्मत है तो इस बार वो नहीं छोड़ेगी उसको। नेक्स्ट मॉर्निंग के सीन में दायोन की मम्मी और दादी उस औरत से बात कर रहे थे कि लास्ट नाइट उसके पति को उन्होंने नहीं मारा। बाकी लोग फिर से योनगे को जॉगिंग करते देखते हैं और उसका रास्ता रोक लेते हैं। योनगे बात टालते हुए एज यूजुअल निकलने की कोशिश करता है, बट वो लोग योनगे से उसका नाम पूछते हैं तो वो अपना पूरा नाम बता देता है और हमें इस एपिसोड का टाइटल दिखाया जाता है। ब्रेकफास्ट के टाइम दायोन बोलती है कि वो जम के खाएगी स्ट्रॉन्ग बनने के लिए। वो अपनी मम्मी और दादी को बताने की कोशिश करती है कि वो साइको अभी भी ज़िंदा है, बट बोल नहीं पाती। तभी उसकी मम्मी गुस्सा होती है कि वो योनगे के यहाँ बार बार ना जाया करे। दायोन बताती है कि उसने कोई सीक्रेट योनगे से शेयर किया है और ये भी बताती है कि योनगे को अब सब कुछ पता चल गया है कि उसने ही मर्डर किया है किसी का और रेफ्रिजरेटर में बॉडी छुपाने की कोशिश भी की है। कि कैसे पता, तो वो बोलती है कि उसी ने बताया है। फिर उसकी मम्मी पूछती है कि क्या वो इस बात के लिए उसको डराया था। दायोन कहती है कि वो ड्रिंक थी तो उटपटांग मुंह से निकल गया। तभी दायोन की मम्मी उसको मारती है चम्मच से और यहाँ जम के लड़ाई होती है माँ बेटी की। दायोन वहाँ से भाग जाती है। वो योनगे के रेस्टोरेंट जाती है और योनगे को देखकर अपने दिल को ज़ोर से धड़कने के लिए मना करती है और याद दिलाती है कि लास्ट नाइट योनगे ने कहा था कि वो उसके लिए बिल्कुल कंसर्न नहीं है और वो तरस खा के सिंपैथी दे रहा था। बस ये सोच के दायोन योनगे के हर बात को आगे से इग्नोर करने लगती है। योनगे जब भी बात करता है दायोन उसको वन वर्ड आंसर देती और उसकी तरफ देखती भी नहीं। दायोन को सबसे हंस हंस के बात करते देख योनगे को बुरा लगता है। इस तरफ दायोन की मम्मी और दादी योनगे को देख वियर्ड तरीके से हंस के दिखाती है। अब यहाँ जिनको हंसी नहीं आती वो भी ये सीन देखकर हंस देगा। बैक टू द सीन में आते हैं। दादी दायोन की मम्मी को समझाती है कि समय और सिचुएशन के साथ ही चलना पड़ेगा। यहाँ एक गली में रहने वाली आंटी योनगे के नाम को सोचती है और याद करती है कि उसने कहीं तो ये नाम सुना है और तभी उसका ध्यान उस यूरिनेटिंग वाली पियानो टीचर पे जाता है। वो योनगे के रेस्टोरेंट को खिड़की से देख रहा था। वो आंटी उसको ऐसा करने से रोकती है। नेक्स्ट सीन में दायोन जूडो कराटे प्रैक्टिस करना स्टार्ट करती है अपने डिफेंस के लिए ताकि वो साइको से वक्त आने पर निपट सके।
नेक्स्ट मॉर्निंग वो योनगे के साथ मार्केट जाती है, जहां उनको गली के सारे जेंट्स देख रहे थे साथ में। रिटर्न आते टाइम दायोन को पुलिस वाले दिखते हैं, जिनको देख दायोन मुंह छुपाने लगती है। योनगे उसको समझाता है दायोन के पास कोई रीज़न नहीं है पुलिस से छुपने का, उसने किसी का मर्डर नहीं किया है। दायोन को रियलाइज़ होता है कि योनगे सही बोल रहा है। जब वो रेस्टोरेंट पहुंचते हैं तो वो गली के में रहने वाली आंटी यूनगे से पूछती है कि वो वही लड़का है ना, और उसके फादर का प्रोफेशन बताती है। यूनगे हाँ कहता है। अब ये बात हवा के जैसे पूरी गली के लोगों में फैल जाती है। हम यहाँ उसी शमन को देखते हैं जिसने स्टार्टिंग एपिसोड में बताया था कि कोई तो खूनी है उन्हीं ग्रुप में से। यहाँ गली के सारे लोग यही सोचते हैं कि यूनगे वापस बदला लेने आया है। इस तरफ हुआंग और उसका एक्स बॉयफ्रेंड उसी डोमेस्टिक वायलेंस वाले आदमी से मिलते हैं हॉस्पिटल में। रिटर्न आने के टाइम हुआंग पूछती है उसके बॉयफ्रेंड से कि वो ही तो नहीं है जिसने उस आदमी को मारा है। हमें यहाँ पास दिखाया जाता है। हुआंग का बॉयफ्रेंड एक आदमी को खूब मार रहा था, वैसे ही जैसे उस एट प्रेजेंट उसने डोमेस्टिक वायलेंस वाले आदमी को मारा है। हुआंग का बॉयफ्रेंड उसके सामने बस यही बोलता है कि वो आदमी बदतमीज़ी किया था और उसको सज़ा मिलनी चाहिए। हुआंग उसको समझाती है कि सज़ा देना उसका काम नहीं कानून का है, बट वो नहीं सुनता। हुआंग को पुलिस स्टेशन में यूनगे के बारे में पता चलता है। वो इस टॉपिक पे चर्चा करते हैं। यूनगे ज़रूर रिवेंज लेने आया होगा ऐसा सब कहते हैं। हुआंग बोलती है कि उनको नहीं पता कि रियल अपराधी कौन है। ऑफिसर श्योर था कि वो यूरिनेटिंग करने वाला इंसान यानी पियानो टीचर ही अपराधी है। ऑफिसर को याद है सब कुछ। और हमें यहाँ पास्ट का सीन दिखाया जाता है। यूनगे की बहन पार्क में अकेली थी और तभी पियानो टीचर उससे मिला था। पियानो टीचर अरेस्ट होने के बाद भी इतना ज़िद्दी था कि वो कुछ भी नहीं बताया कि एग्जैक्टली हुआ क्या था उस दिन। कोई प्रूफ नहीं था इसलिए वो रिहा हो गया। एट प्रेजेंट में यूनगे को वही पियानो टीचर दिखता है। यूनगे पूछता है कि क्या वो उसको कुछ बताना चाहता है क्या। पियानो टीचर सॉरी बोलता है और कहता है कि उसी की वजह से यूनगे की बहन मर गई। यूनगे पूछता है कि क्या हुआ था उस दिन एग्जैक्टली। टीचर बताता है कि उसकी बहन कार में घूमना चाहती थी और वो चाहता था कि वो यूनगे की बहन को अपने साथ लेकर जाए। इसके बाद वो सॉरी बोलने लगता है। यूनगे पूछता है कि आगे क्या हुआ। पियानो टीचर कहता है कि उसको खुद नहीं पता, वो बस सॉरी कहना चाहता था। यूनगे एग्रेसिव होकर पियानो टीचर से पूछने जाता है, पर तभी वह हुआंग का बॉयफ्रेंड रोक देता है। वो समझाता है यूनगे को कि पर्सनल बदले के चक्कर में वो किसी को मारे ना। यूनगे उल्टा जवाब देता है कि पर्सनल रिवेंज के बारे में वो बात ही ना करे तो बेहतर होगा, बिकॉज वो जानता है कि डोमेस्टिक वायलेंस वाले आदमी को हुआ उसी ने ही मारा था। यूनगे का दोस्त डायोन और साइको की बहन को यूनगे की बहन की स्टोरी बताता है।
साइको की बहन गुस्से में बोलती है कि उसके भाई को कोई भी नुकसान पहुंचाएगा तो वो उसके टुकड़े टुकड़े करके उस पर्सन को बहुत तकलीफ़ देगी। दायोन शॉकिंग से उसको देखती ही रह जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब यूनगे जॉगिंग करने आता है तो गली के सारे लोग उसको अजीब तरीके से देख रहे थे। पास्ट का सीन दिखाया जाता है जब यूनगे बचपन में गली छोड़ के जा रहा था। वो जाते जाते सबसे कहता है कि जो भी खूनी है वो उससे बदला लेने ज़रूर आएगा। अब यहाँ एट प्रेजेंट में यूनगे को पता चलता है कि हुआंग का बॉयफ्रेंड जीवोन तोक यूनगे के ऊपर वाले फ्लोर में शिफ्ट होने वाला है। यूनगे उसको बोलता है कि वो उस पर नज़र रखने आया है क्या, जिस पे जीवन तोक बोलता है कि वो अपने काम से मतलब रखे और आगे से एक दूसरे को इग्नोर ही करेंगे। यहाँ दायोन ब्रेकफास्ट के टाइम मम्मी और दादी से योनगे की बहन के बारे में पूछती है। पास्ट को याद करती है कि उसको वो लड़की याद है जिसको वो हेट करती है, इवन वो लड़का भी याद है जिसको वो लाइक करती है, बट यूनगे की बहन उसकी याद में ही नहीं थी। यहाँ हम व्यूवर्स देखते हैं कि दादी और मम्मी को छुपा रहे हैं दायोन से। नेक्स्ट सीन में दायोन यूनगे से बात नहीं कर रही थी और वो टेरेस पे जाती है, तभी यूनगे को देख वहाँ से वो जाने लगती है, बट यूनगे उसे रोक कर चीज़ें नॉर्मल करता है। उन दोनों के बीच अच्छी कन्वर्सेशन होती है। फिर नेक्स्ट सीन में दायोन की ऑफिस की कलीग घर आती है और रास्ते में वो साइको की बहन को देखती है। उसको याद आता है कि वो वही है। वो ये देख दादी और दायोन की मम्मी को बताती है। वो साइको की बहन को दूर से आते देख छुपने लगते हैं। नेक्स्ट सीन में यूनगे को कॉल आता है उसकी मौसी का। वो बताती है कि मम्मी के साथ जब वो शॉपिंग कर रही थी तब अचानक से उसकी मम्मी गायब हो गई है और ढूंढने पर वो कहीं नहीं मिल रही। यूनगे और दायोन एक साथ ही थे, दोनों यूनगे की मम्मी को ढूंढने लगते हैं। यूनगे को मम्मी मिल जाती है, बट वो सबके सामने यूनगे को बुरा भला कहने लगती है कि उसकी बहन उसी के कारण गायब हुई है और ये बात दायोन सुन लेती है। नेक्स्ट सीन में दायोन यूनगे का मूड ठीक करने की कोशिश करती है, कुछ उसके लिए खाने में टेस्टी बनाकर, बट एंड में यूनगे ही दायोन के लिए एक डिश बनाकर खिलाता है। दोनों साथ में डिनर करते हैं, जहां दायोन उसकी मम्मी के किए गए बर्ताव को सोचकर रोने लगती है। इस तरफ यूनगे को भी रोना आता है। इसी के साथ ये एपिसोड का एंड होता है। कुछ सवालों के जवाब अभी तक बाकी है इस ड्रामा में, मे बी वो हमें आगे पता चलेगा। आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और मैं मिलती हूँ अगले एपिसोड में। तब तक के लिए with lots of love, bye bye.